हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। RK MAHI MATHEMATICS CLASSES में आप लोग का स्वागत है। आज हमें जो है इंटरनेट पर मॉडल जो जारी किया गया है वो आज हम पांचवा सेट लेकर आए हैं। सभी सेट लगाने के लिए आपको प्लेलिस्ट में जाइए, एक से लेकर चार तक उसमें आपको मिलेगा। और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा से लोग जो है ज़्यादा सुनना पसंद नहीं करते हैं, बल्कि ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। इसीलिए आप इतना मेहनत कीजिए, इतना कर्म कीजिए, आपके पास बहुत कम समय है, मात्र आपको मात्र देख लीजिए तो डेढ़ माह आपके पास है। अगर इस वीडियो को आप छोड़ रहे हैं तो आपको पछताने के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो अपने माता पिता को सपने को साकार करने के लिए, अपने लक्ष्य को पाने के लिए ये ज़रूरी है आपको ये वीडियो देखना, क्योंकि इसमें से देखा जा रहा है कि अधिकांशतः आपको प्रश्न पूछे जाने वाले हैं, क्योंकि Bihar vidyalay pariksha samiti द्वारा आयोजित जो किया गया है वो आपको मॉडल सेट चलाया जा रहा है। ठीक है, तो आप लोग सब चीज़ जो है अपना जो है देखते रहिए और इसको मत गंवाइएगा, क्योंकि मात्र 24 घंटा में मात्र आपको आधा घंटा समय देना है पर डे, और बाकी सब तो विषय देखना ही है, पर 24 घंटा में जो है इंसान जो है मात्र 10% उसको उपयोग करते हैं। तो मात्र 10% उपयोग करते हैं, तो आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसको ऐसे कीजिए, देखिए और इसको लाभ उठाइए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। चलिए हम ज़्यादा बातें नहीं करके अब हम ले चलते हैं सेट नंबर पाँच पर। चलिए यहाँ पर हम लोग सेट नंबर क्या करते हैं पाँच यहाँ पर देख पा रहे हैं। निश्चित तौर पर आपको चार सेट आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग एक देखते हैं। एक क्वेश्चन नंबर में क्या कह रहा है, यहाँ पर जूम कर लेते हैं थोड़ा सा। चलिए यहाँ पर देखिए आपको बहुत आसान प्रश्न दिख रहा है। यहाँ पर क्या कह रहा है, किसी दर्पण के फोकस दूरी ऋणात्मक होता है। तो किसी दर्पण के फोकस दूरी जो है ऋणात्मक होता है, तो किस दर्पण का फोकस दूरी ऋणात्मक होता है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये अवतल दर्पण का ही आपको ऋणात्मक हुआ, क्योंकि उत्तल दर्पण में क्या होता है, हमेशा प्लस होता है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, दर्पण फोकस दूरी एफ हो, वक्रता केंद्र आर हो, तो क्या है इसका संबंध क्या हो सकता है। ठीक है ना, तो आप लोग ये जो है सिद्ध कर चुके हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पर ए बराबर आर बाई टू आप लोग सिद्ध किए हैं, तो यह ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में। यहाँ पर देखिए सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि का न्यूनतम दूरी में क्या होता है, तो सब कोई जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो ये कंफर्म कर लीजिए आज ही।
ये आपको कितना होगा, बी इसका भी राइट आंसर होगा पच्चीस सेंटीमीटर। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, श्वेत प्रकाश कौन सा रंग किस प्रिज्म से गुजरता है पश्चात सबसे कम झुकता है। तो यहाँ पर ध्यान दिया जाए, श्वेत प्रकाश में सबसे कम झुकता है कौन सा है, आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिए। सबसे पहले देख लीजिए, अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, बैगनी होगा कि नीला होगा कि लाल होगा कि पीला होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर राइट आंसर है आपका सी जो है, क्या होगा, लाल होगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर फिर से आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कह रहा है, से मानव नेत्र रेटिना द्वारा बनाई गई छवि होता है। तो रेटिना द्वारा जो रेटिना पर जो बनता है प्रतिबिंब वह कैसा बनता है उसको हमको समझना है, ठीक है ना। तो वो हमेशा वास्तविक बनता है और उल्टा बनता है। जब भी वास्तविक होगा तो वह उल्टा बनेगा। इसका ट्रिक होता है वायु आसी होता है। क्या है, वायु आसी। तो वायु का मतलब होता है वास्तविक और ऊ का मतलब होता है उल्टा, आसी का मतलब होता है आ सी आस, आ का मतलब होता है आभासी, आसी का मतलब होता है सीधा। तो आभासी होगा तो आपको सीधा होगा। इसमें राइट आंसर आपका बी है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर छः नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, ऐसे आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। कैसा प्रतीत होता है, नीला प्रतीत होता है। तो आकाश का रंग जो है नीला किसके लिए प्रतीत होता है, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन आप लोग चारों देख पा रहे हैं। ऑप्शन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले ए, आकाश का परावर्तन के कारण होता है कि आकाश आकाश के किरण के कारण होता है कि प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है कि इनमें से कोई नहीं। तो चलिए हम लोग ऑप्शन नंबर छः में देखते हैं। प्रश्न नंबर छः का ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर होगा, प्रकाश के प्रकिरण द्वारा ही होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात को हम लोग देख पा रहे हैं। सात क्या कह रहा है, किसी दर्पण के वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। किस दर्पण का वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, तो आप लोग को मालूम है से अवतल दर्पण में ही वस्तु का प्रतिबिंब क्या बनता है, बड़ा बनता है। तो क्वेश्चन नंबर सात का आपका बी नंबर राइट आंसर सही होगा, क्योंकि हजामती को बनाने में भी जो सैनुल में लगाया जाता है उसमें भी अवतल दर्पण लगाया जाता है ताकि दाढ़ी जो है बड़े बड़े दिखाई दे, ठीक है। चलिए फिर से हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ को। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है, चलिए क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है निम्नलिखित में लेंस के निकटतम दोष को ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो निकटतम दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए कौन सा लेंस का प्रयोग किया जाता है, आपको तो मालूम ही होगा। चलिए नहीं मालूम है तो मालूम कर लीजिए, आज ही कर लीजिए, क्योंकि समय आपके पास बहुत ही कम है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर सही होगा, अवतल लेंस के लिए, ठीक है ना। निकट दृष्टि दोष किसके दूर करने के लिए होता है, अवतल लेंस के लिए। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है मेरा, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत की उपस्थिति में है? निम्नलिखित में कौन सा उपकरण है? यहाँ ध्यान दीजिए, विद्युत का उपकरण में कौन सा होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका राइट है ए नंबर। कौन सा है? ए नंबर गैलोमीटर होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में, दस में क्या कह रहा है, दाएँ अंगुली के नियम के को किस प्रतिपादित किया था? तब यहाँ पर ध्यान दिया जाए, क्वेश्चन नंबर आपका जो है दस का आंसर कौन होगा? ऑप्शन नंबर डी मैक्सवेल ने, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर सही है। चलिए आगे देखते हैं, बहुत इजी प्रश्न है, यहाँ पर देख रहे हैं विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विभवांतर का एसआई मात्रक जरूरी है दोस्तों, ये इसको शॉर्ट वीडियो में हम बनाकर डाले हैं। जितने भी एसआई मात्रक है लगभग अट्ठाईस को हम एसआई मात्रक को डाले हैं, चलिए उसको जरूर देखिएगा आप लोग। तो चलिए इसमें ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर है, वोल्ट मीटर होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह में। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, निम्नलिखित में किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? आप लोग को मालूम होगा, नहीं होगा तो चलिए मालूम ही कर ही लेते हैं आज ही, क्योंकि मेरे पास समय बहुत कम है और जल्द ही देखिए यहाँ पर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं आगे क्या कह रहा है। यहाँ पर देखिए जाए निम्नलिखित में चुंबकीय बल रेखाएं प्राकृतिक होती है, तो चुंबकीय बल रेखाएं प्राकृतिक होती है, ऑप्शन नंबर कौन होगा? आप लोग राइट आंसर पहले देख लीजिए, उसके बाद हम क्लिक करते हैं। चलिए ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, काल्पनिक होगा, कौन होगा? काल्पनिक होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह क्या कह रहा है, एक किलो वाट किसके बराबर होता है? तो एक किलो वाट जो होता है वह किसके बराबर होता है? तो एक किलो वाट जो होता है तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल होता है, ठीक है। Option number C right answer सही होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या कह रहा है, से नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत क्या है? तो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत इसमें से देखना है, क्योंकि नाभिकीय ऊर्जा तो नहीं होगा, कोयला भी नहीं होगा, तो यहाँ पर सौर ऊर्जा पंद्रह का आपका option number B right answer सही होगा, कंफर्म हो जाइए। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है, यहाँ पर देखिए कौन सा लेंस विद्युत, कौन सा अपसारी लेंस कहा जाता है, कौन सा अपसारी लेंस कहा जाता है? इसमें से कौन कहा जाएगा? अवतल लेंस कहा जाएगा कि उत्तल लेंस कहा जाएगा कि यहाँ पर अवतल उत्तल दोनों का कि इनमें से कोई नहीं। चलिए ऑप्शन नंबर आपका सोलह का ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर है, अवतल लेंस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अवतल लेंस कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिर से हम लोग सत्रह को देखते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह बहुत इजी दिखाई दे रहा है। यहाँ पर प्रकाश का प्रथम वर्ण कौन है? प्रकाश का प्रथम वर्ण कौन है? आप लोग देख लीजिए चारों ऑप्शन को, सबसे पहले पढ़ लीजिए, लाल, नीला, हरा उपयोग सभी है। तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही होगा सत्रह का? चलिए ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर होगा, क्योंकि तीनों होगा, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से यहाँ पर देखिए अठारह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में कौन से नेत्र रंगीन भाग होता है? कौन सा नेत्र रंगीन भाग होता है? तो इसमें से आप लोग रेटिना के बारे में जानते हैं, ये सब आँख के बारे में पूरी तरह से जानकारी होगी, अगर नहीं होगी तो आज हम कंफर्म कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका जो है अठारह का ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर होगा, आयरिस जो है उस वो रंगीन होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, यहाँ पर क्या कर रहा है, एक एच पी बराबर होता है, तो ध्यान दीजिएगा एक एच पी बराबर आपका होगा सात सौ छियालीस वाट होता है। एक एच पी बराबर कितना होता है, सात सौ छियालीस, जो ऑप्शन नंबर आपका ए आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं बीस नंबर, क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है, यहाँ पर देखा जाए विशालक शीशा होता है, यहाँ पर विशालक शीशा होता है मतलब कौन होता है, तो अवतल लेंस होता है कि उत्तल लेंस होता है कि समतल दर्पण होता है कि अवतल दर्पण होता है कि उत्तल दर्पण होता है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बीस का कौन सा राइट आंसर सही होगा, ऑप्शन नंबर बी का बी ही सही होगा राइट आंसर, उत्तल लेंस होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग आगे देखते हैं इक्कीस में, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या कह रहा है, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होता है। तो जब किसी चालक तार जो है विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो उसका गतिशील कण क्या हो जाता है, तो ऑप्शन ऑप्शन नंबर आपका यहाँ डी आंसर सही है, इलेक्ट्रॉन जो होता है। गति में कौन सा रहता है, इलेक्ट्रॉन रहता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस में, क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कह रहा है, एम्पियर घंटा मात्रक होती है। क्या होती है, एम्पियर घंटा मात्रक होती है। किसकी मात्रक होती है, तो आवेश का होता है। किसका होता है, तो आवेश का होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर सही है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं फिर से क्वेश्चन नंबर तेईस को। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन सा मात्रक वाट बराबर के होता है, ठीक है ना। इसमें से देखना है कौन सा संकेत होगा आपका। क्वेश्चन नंबर तेईस का ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर सही है, जे बटा एस होता है, जे प्रति क्या होता है, सेकेंड होता है, ठीक है ना। चलिए आप आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस में कह रहा है विद्युत धारा का एसआई मात्रा क्या होता है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक आपका एम्पियर होता है। क्या होता है, एम्पियर, आपका ए नंबर ऑप्शन सही है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या कर रहा है, ग्लोबल वार्म के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है, ग्लोबल वार्म के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है, तो ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर है, यहाँ पर देखा जाए ग्लोबल वार्म के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, राइट, सी ओ टू होता है, कार्बन डाइऑक्साइड इसको कहते हैं हम लोग। आगे देखते हैं, ध्यान दीजिए यहाँ पर, शरीर में भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया होती है, तो शरीर में जो भोजन हम लोग करते हैं वह किस अभिक्रिया द्वारा पाचन होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए राइट है, उपचयन के द्वारा होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या कह रहा है, से कली चूना पर जब जल डाला जाता है तब उसकी अभिक्रिया होती है। तो कली चूना पर जब डल डालिएगा तो वह कौन सी अभिक्रिया होगी, तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, क्योंकि ऊष्मा प्रदान करता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक क्रियाशील है, तो यहाँ पर चारों ऑप्शन में देखिए सबसे अधिक क्रियाशील कौन सी है, तो अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर आपका ए राइट है, जिसको सी यू कहते हैं, कॉपर कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर बहुत अच्छा प्रश्न दिया हुआ है, चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो चूना जल का रासायनिक सूत्र यहाँ पर option number D right answer है आपका, सी ए ओ एच का टू होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं फिर से, यहाँ पर देखा जाए बहुत आसान है, यहाँ कोई विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, उसका पीएच मान होगा। तो कोई विलयन जो है नीला लिटमस पत्र को लाल लिटमस नीला कर देता है तो उसका ऑप्शन नंबर आपका डी आंसर सही है, ए और बी दोनों होगा। मतलब कहने का मतलब है ग्यारह भी हो सकता है और दस भी होगा, ठीक है ना। चलिए आगे हम लोग देखते हैं इकतीस नंबर प्रश्न को, एल्काइन कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन होते हैं। तो एल्काइन कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन होते हैं, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, यहाँ पर option number C right answer होगा, तीन होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, फिर से अच्छा प्रश्न आ गया यहाँ पर मेरा क्वेश्चन नंबर बत्तीस, ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? तो सी सिक्स एच बारह ओ ग्यारह होना चाहिए, यहाँ पर सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होना चाहिए, ठीक है ना। तो आपका ऑप्शन नंबर आपका क्या है, यहाँ पर ग्लूकोज, ग्लूकोज का आणविक सूत्र कह रहा है ना, ग्लूकोज का आणविक सूत्र यहाँ पर होना चाहिए, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही होना चाहिए, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर बत्तीस का ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर क्या कह रहा है, उच्च उच्च वसा अम्लों का के सोडियम लवण को कहते हैं, उच्च वसा अम्लों के सोडियम लवण को कहते हैं, तो क्या कहते हैं, साबुन कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा। बहुत अच्छी प्रश्न आ गया फिर से चौंतीस नंबर, यहाँ पर देखिए सी ओ एच अभिक्रियाशील मूलक को कहते हैं, सी एच सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को कहते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, एल्डिहाइड को कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, यहाँ पर ध्यान दिया जाए, आवर्त सारणी के किस आवर्त में बाएं से दाएं ओर परमाणु की त्रिज्या क्या होती है? आवर्त सारणी में जब भी बाएं से दाईं ओर जाती है तो घट जाती है, क्या हो जाती है, घट जाती है। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिर से हम लोग छत्तीस को देखते हैं। चलिए छत्तीस में क्या करा, निम्नलिखित तत्वों में उनके धातु के गुण के अनुसार बढ़ता है। यहाँ पर ध्यान दिया जाए, यहाँ पर धातु के गुण के अनुसार कौन सा बढ़ता है, यहाँ पर छत्तीस नंबर हम लोग देखते हैं। यहाँ ऑप्शन नंबर बी है, लिथियम से बड़ा बी ए होता है, उसके बाद कार्बन होता है, कार्बन के बाद ऑक्सीजन, तब फ्लोरीन होता है। तो आपका right answer option number B होगा, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आगे काफ़ी इजी दिखाई दे रहा है हमको। यहाँ पर ध्यान दीजिए, सिलिकॉन क्या है? सिलिकॉन क्या है? तो सिलिकॉन आपका एक कौन सी धातु है, कंफर्म कर लीजिए। तो सिलिकॉन आपका एक जो है उपधातु है। कौन सा धातु है? उपधातु है। राइट आंसर सी है आपका, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है अड़तीस में, निम्नलिखित में कौन सी धातु धनात्मक तत्व है? तो निम्नलिखित में कौन सी धातु धनात्मक तत्व है? तो यहाँ पर एन ए होगा, क्या होगा? सोडियम होगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं फिर से। यहाँ पर टिंडर अथी क्या कह रहा है, टेहरी बांध का निर्माण किस उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में किया गया था? टेहरी बांध का निर्माण जो है वास्तव में उत्तर प्रदेश में किया गया। ऑप्शन नंबर आपका सही है, उत्तराखंड में होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस में, निम्नलिखित में किस धातु को किरोसिन तेल में डुबोकर रखा जाता है? तो यहाँ पर देखिए सोडियम का किरोसिन तेल में क्या किया जाता है, डुबोकर रखा जाता है। ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर सही है। चलिए आगे हम लोग क्वेश्चन नंबर इकतालीस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस क्या कह रहा है, अपमार्जक से बनाए जाते हैं। तो अपमार्जक से क्या बनाए जाते हैं? यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर है। इस, इसमें तीनों का उपयोग होता है, तो ऑप्शन नंबर डी उपयोग सभी होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं, बहुत अच्छी प्रश्न है। यहाँ पर सौर सेल किसी, किसका उपयोग होता है? तो सौर सेल किसका उपयोग होता है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर है, सौर सेल में सिलिकॉन का उपयोग होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस को। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस क्या कर रहा है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने में ईंधन में होता है, ठीक है ना। किसका उपयोग खाना बनाने में होता है? तो आप लोग के घर में जो है जो भी गैस है वह कौन सी गैस होती है, आप लोग कंफर्म हो जाइए। तो आपका सी एन जी गैस होती है, ठीक है ना। खाना बनाने में इसका ईंधन का उपयोग होता है। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न जो है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है आपका क्वेश्चन नंबर चौवालीस में। क्वेश्चन नंबर चौवालीस आपका कह रहा है two C U plus O two, यहाँ पर दिखाई दे रहा है तीर के निशान टी ओ टू, कौन सी अभिक्रिया होगी? तो यहाँ पर ऑक्सीजन की जुड़ाव है तो कौन सी अभिक्रिया होगी? आपका ए नंबर राइट आंसर सही है, कौन सा होगा? ऑक्सीकरण। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर देखना है समीकरण को सबसे पहले देख लेना है और कौन सा समीकरण आपका संतुलित समीकरण नहीं है। तो यहाँ पर सब देख लीजिए आराम से सबको। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का बी राइट आंसर होगा जिसका संतुलित नहीं है। यहाँ पर देख लीजिए परमाणु अणु की संख्या बराबर नहीं है। सबसे आसान क्वेश्चन आपका आ गया उदासीन विलयन का पीएच मान। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होगा, सात होगा। तो जब भी बोलने में आपका जो है मुंह सुलार हो जाता है तो वह क्या हो जाता है, उदासीन हो जाता है। उदासीन कहने से सुलार हो रहा है तो हाँ, तो उसको बीच में रखना है क्योंकि सात है। अच्छा जब भी कर रहे हैं छा तो वो ऊपर की ओर जा रहा है तो सात से अधिक हो जाता है क्षारीय का। और अ कहने के बाद माथा जो है नीचे की ओर झुकता तो वह सात से कम हो जाएगा। तीनों को कंफर्म हो जाइए आप लोग, नहीं तो हमेशा यहाँ पर दिक्कत होती है। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं। यहाँ पर निम्नलिखित में कौन से दुर्बल अम्ल है? तो निम्नलिखित में दुर्बल अम्ल कौन सी है आप लोग को नहीं मालूम है तो मालूम कर ही लीजिए, क्योंकि आप लोग के पास वक्त इतना कम है से आप लोग जितना भी देखिएगा उतना ही कम पड़ जाएगा। लेकिन फिर भी ये जो मॉडल सेट आप लोग देख रहे हैं काफ़ी आपका यूजफुल होगा, काफ़ी सहयोगी होगा। साढ़े चार सौ प्लस लाने के इसमें पूरी गारंटी है। यहाँ पर ध्यान दिया जाए क्वेश्चन नंबर आपका सैंतालीस का ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही है? राइट आंसर आपका सी सही है, ठीक है, C H three C double O H होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर बहुत अच्छी प्रश्न दी हुई है। यहाँ पर क्या कर रहा है, ऐसे क्या कर रहा है, क्रायोलाइड अयस्क है, तो क्रायोलाइड अयस्क इसमें से कौन है अड़तालीस में। चलिए ऑप्शन नंबर सी आपका राइट है, तांबा होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। पोटेशियम के परमाणु संख्या कितनी होती है? तो पोटेशियम का परमाणु संख्या आपका उन्नीस होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर सही होगा। और चलिए आगे हम लोग देखते हैं। फॉर्मिक अम्ल का I U P S A name होगा। फॉर्मिक अम्ल का I U P S A name कौन सा होगा? आपका option number A right answer है, मेथेनोइक अम्ल होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन इस मॉडल सेट में मिल रहा है। एथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र होगा, तो एथाइल अल्कोहल का आपका अनुसूत्र इनमें से कौन होगा? एथाइल मेथ एथ, यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर आपका देख लीजिए, सबसे पहले ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर सही होगा, C H C two H two O H, यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर सही होगा। चलिए आगे फिर से हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह बावन में क्या करा, एल्काइन कौन है, इसमें से देखना है एल्काइन कौन है। तो ध्यान दीजिए एल्काइन आपका जो है option number A right answer है, सी टू एच टू है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं चीनी का सूत्र, बहुत अच्छा प्रश्न है। चीनी का सूत्र होता है, ध्यान दीजिएगा आपका यहाँ पर चीनी का आपका सूत्र राइट आंसर आपका कौन सा होगा? राइट आंसर आपका जो है बी ऑप्शन होगा, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ठीक है, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, आप लोग ध्यान से देखिए। चलिए क्वेश्चन नंबर चौवन में हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन क्या कह रहा है, सिट्रिक में कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन की संख्या कितनी होती है? तो कार्बन कार्बन के बीच कितनी संयोजक संख्या होती है? तो आपका ऑप्शन नंबर राइट होगा तीन होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर किसका, पचपन का देख। चलिए क्वेश्चन नंबर पचपन में क्या है, श्वसन, यहाँ पर ध्यान दिया जाए, इधर उधर क्यों भाग रहे हो भाई, आपको छोड़ने वाले नहीं हैं। चलिए देखिए यहाँ पर श्वसन के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज है, यहाँ पर श्वसन के उपयोग किए जाने वाले कौन सी बीज है? तो आपका ऑप्शन नंबर राइट आंसर सही होगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका राइट बी है, अनुकूलित बीज है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, मानव वृक्क किस प्रणाली पर एक हिस्सा है? तो मानव वृक्क जो है किस प्रणाली पर एक हिस्सा है? ऑप्शन, ऑप्शन नंबर आपका सी है, जो उत्सर्जन के लिए होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर बहुत अच्छा प्रश्न है, पौधों में एंजाइम निम्नलिखित में किसके परिवहन के जिम्मेदार है? यहाँ पर देखिए पौधे जो है किसके परिवहन के लिए जिम्मेदार है, तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई आपका राइट आंसर है, पानी होगा, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन हम लोग अंठावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अंठावन में क्या कह रहा है, श्वसन के दौरान कौन से गैसें निकलती है? तो श्वसन के दौरान कौन सी गैसें निकलती है? तो ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर है, सी ओ टू गैस निकलती है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर लिखिए फलों, फलों के पकने को निम्नलिखित में से किससे नियंत्रण किया जाता है? तो यहाँ पर फलों को पकने में किससे आपको नियंत्रण किया जाता है? तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नंबर सी है, एथिलीन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, आगे क्या कह रहा है, न्यूरॉन वह हिस्सा है जहाँ पर जानका-, जानकारी हासिल किया जाता है। तो न्यूरॉन से कौन सी चीज़ जानकारी हासिल किया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है, जो डेंड्राइट का होता है, ठीक है ना। यहाँ पर चलिए एक नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी अपतत्काल हार्मोन है? तो अपतत्काल का मतलब जल्दीबाजी जो करते हैं उसको अपतत्काल हार्मोन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर है, कौन सा होगा? एड्रेनालिन होगा, ठीक है ना, एड्रेनालिन होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से अनैच्छिक क्रिया नहीं है? यहाँ पर देखिए बासठ नंबर अनैच्छिक क्रिया कौन नहीं होगा? ऑप्शन नंबर बी अत्यधिक लार निकलना, यह अनैच्छिक क्रिया नहीं है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर देखिए बहुत अच्छी बात है, अच्छा प्रश्न आ गया, मानव में गर्भ की अवधि कितनी होती है? तो मानव में जो है गर्भ का अवधि जो होती है आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए 270 दिन का होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ में, गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ? गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ? तो आपका option number right B answer है, जो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। यहाँ पर देखा जाए, मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नलिखित में होता है। मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नलिखित में होता है, तो किसके द्वारा होता है? आपका ऑप्शन नंबर ए है राइट, ईस्ट के द्वारा होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका क्या है, छियासठ में देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर छियासठ क्या कह रहा है सर, निम्नलिखित में कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र में नहीं होता है। तो कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र में नहीं होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर है, टीबी नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखते हैं। निम्नलिखित में मांसाहारी जीव निम्नलिखित में किस पाचन नहीं प्राप्त होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ऑप्शन दिखा रहे हैं सड़सठ का। चलिए यहाँ पर देखा जाए प्रोटीन है, एंसुलिलोज है, वासा है, इनमें से सभी है। तो इनमें से ऑप्शन नंबर आपका कौन राइट आंसर सही होगा? चलिए ऑप्शन नंबर राइट आपका जो है सही होगा, यहाँ पर देख लीजिए बी आपका राइट आंसर सही होगा, सेलुलोज का होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग अड़सठ में देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर अड़सठ क्या कर रहा है? ब्रेल ब्रेल हैमरेज का मुख्य कारण क्या है? ब्रेन हैमरेज का जो है मुख्य कारण आपका क्या है? तो ब्रेन हैमरेज का मुख्य कारण आपका जो है हाइपोटेनस, क्या है? हाइपोटेनस, ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर सही है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आगे क्या कर रहा है? निम्नलिखित में परजीवी पादप का उदाहरण है। तो निम्नलिखित में परजीवी पादप का कौन सा उदाहरण है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर सही होगा, आपका बी है, क्या है? स्कूटा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हृदय में रक्त को संपूर्ण शरीर पंप से किया जाता है। तो हृदय में रक्त को संपूर्ण शरीर में क्या कौन सा करते हैं? नलिका द्वारा करते हैं, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर हाइड्रा और अलैंगिक जनन अवधि होता है। तो हाइड्रा जो है अलैंगिक जनन अवधि होता है मुकुलन द्वारा, ये ऑप्शन नंबर राइट सही है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बहत्तर में जनन संचारित रोग है। तो जनन संचारित रोग कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर आपका डी है, इनमें से सभी होगा, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पुष्प का सबसे बाहरी भाग को कहते हैं। तो पुष्प का सबसे बाहरी भाग को क्या कहते हैं? बाह्य दलपुंज कहते हैं। क्या कहते हैं? बाह्य दलपुंज, ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर। यहाँ पर ब्लड समूह ए कौन सा एंटीबॉडी होता है? ब्लड जो है ये कौन सा एंटीबॉडी होता है? तो आपका ऑप्शन नंबर बी है, ए बी होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर ऑप्शन, यहाँ पर रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नलिखित में कौन नहीं है नियंत्रण करे यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका ग्लूकोज की मात्रा कौन नहीं है, यहाँ पर ध्यान दिया जाए। इंसुलिन होगा कि यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर पचहत्तर का ए इंसुलिन ही होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर में। छिहत्तर में क्या कर रहा है? पादप वृद्धि हार्मोन है। तो पादप वृद्धि हार्मोन है कौन सा है? ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर ए है, जिब्रेलिन है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। यहाँ पर सतहत्तर क्वेश्चन अच्छा है। हार्मोन स्रावित होता है तो हार्मोन स्रावित हमेशा अंतः स्रावित ग्रंथियों में होते हैं, ऑप्शन नंबर ए है आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग अठहत्तर देखते हैं। अठहत्तर में क्या कह रहा है आपका? मनुष्य के मुख्य गुहा कितने जोड़ लार ग्रंथियों में पाई जाती हैं? तो यहाँ पर ध्यान दिया जाए, ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर है, तीन गो लार ग्रंथियों द्वारा पाई जाती है। उनासी में देखते हैं एंड्रोजेन है, तो एंड्रोजेन कौन है? आपका ऑप्शन नंबर ए है, मेल हार्मोन है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका अस्सी में। क्वेश्चन नंबर अस्सी क्या कह रहा है, चलिए यहाँ पर देखिए, मटर को अपने प्रयोग के लिए चुना जाता है। तो अब मटर ने अपने प्रयोग के लिए चुना गया, कौन चुने? तो मेंडल ने चुने। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। तो दोस्तों यह अस्सी तक ले, एक से अस्सी तक ले प्रश्नों का आपका जवाब देखने को मिला है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियो आप तक हमेशा पहुंचती रहेगी। और यहाँ पर सारे सब्जेक्ट को आपको प्रश्न यहाँ पर math स्पेशल जो है आपका फेस दिखाकर, मतलब बोर्ड पर यहाँ पर बनाया जाता है, उसको देखकर, और बाकी सब्जेक्ट जो है आपको स्क्रीन वीडियो के सहारे आपके तक भेजा जाता है, क्योंकि हम वो बड़े यूट्यूबर नहीं हैं जो आपको इलेक्ट्रिक बोर्ड पर दिखाया जाए, लेकिन आप लोग की सहयोग की ज़रूरी है। और जो भी आपकी कमियां हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और कमेंट करने के बाद हम उसको पूरी प्रयास करेंगे से आपको पूर्ण पूर्ण रूप से समझा पाए। तो इतना ही पर अपने शब्दों को समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत और जय बिहार। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम लोग समाप्त करते हैं।